हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी का जो भी ExitExam होने वाला है, उस ExitExam में आपके ढेर सारे ऐसे बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे आपके क्वेश्चन पूरे के पूरे बनने की संभावना है। ये सारे जो भी टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स को हम यहाँ पे वीडियो सीरीज में लेकर के आ रहे हैं। इन सभी टॉपिक्स की प्लेलिस्ट भी बन चुकी है, तो डिस्क्रिप्शन वगैरह में जाके प्लेलिस्ट देख सकते हो। और इन सभी टॉपिक को यहाँ पे हम कवर करते हैं। ये सारे टॉपिक आपके प्रीवियसली जितने भी फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उनमें पूछे जा चुके हैं और आपके ExitExam में भी पूरी की पूरी संभावना यहाँ पे इन टॉपिक से क्वेश्चन की हो जाती है। तो उन्हीं क्वेश्चन सीरीज में आज का जो हमारा टॉपिक होगा फार्माकोपिया से होगा। जी हाँ, फार्माकोपिया एक ऐसा टॉपिक है जिससे लगातार हर एक एग्जाम में फार्माकोपिया से मेनली बात किया जाए उसके एडिशन से क्वेश्चन पूछता है। जी हाँ, तो फार्माकोपिया के एडिशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, उसी को हम यहाँ पे समझने वाले हैं, बताने वाले हैं और आपका फटाक से एक टॉपिक आपका क्लियर कर देंगे, जिससे एक से दो क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से क्लियर हो जाएंगे और आप आने वाले एग्जाम में इससे जो भी क्वेश्चन बनेंगे उसको कर सकते हो। इसकी और भी सीरीज देखने के लिए आप जाके प्लेलिस्ट को विजिट कर लीजिएगा। जी हाँ, हमारा मिशन ExitExam के अंतर्गत जो आज का टॉपिक होगा वो फार्माकोपिया का एडिशन होगा। अगर हम बात करते हैं तो फार्माकोपिया का अब तक लगभग नौ एडिशन पब्लिश हो चुका है और नौवां अभी आपका लेटेस्ट एडिशन है। तो यहाँ पे पहले से लेकर के नौवें तक सारे एडिशन को हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से, आसान तरीके से याद करने वाले हैं। तो एक एक करके अगर बात करते हैं तो टोटल नौ एडिशन है। पहला एडिशन, सबसे पहले एडिशन की बात कर ले तो 1955 में आपका पहला एडिशन हुआ था, 1955 पहला था। उन्नीस में आपका दूसरा एडिशन यहाँ पे हुआ था पब्लिश। 1985 में तीसरा आईपी का थर्ड एडिशन पब्लिश कब हुआ था? 1985 में। उसके बाद पचासी के बाद छियानवे में पब्लिश हुआ। उन्नीस सौ छियानवे के बाद आप बीसवीं सदी में आ जाइए तो 2007 में आपका कह सकते हो पांचवा एडिशन हुआ था। फिर छठे एडिशन की बात कर ले तो 2010 में हुआ था। उसके बाद हर सा, चार साल के गैप में, जी हाँ, उसके बाद हर चार साल के गैप में बात किया जाए तो सातवां एडिशन आपका 2014 में पब्लिश हुआ था, जबकि आठवां एडिशन की बात कर ले तो 2018 में, और जो लेटेस्ट एडिशन है, जो आपका लेटेस्ट एडिशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता है वो 2022 है। तो आपका टोटल अगर बात किया जाए सर आईपी के टोटल नौ एडिशन अभी तक पब्लिश हुए हैं और एक एक करके बात किया जाए तो भैया पहला पचपन, उसके बाद छाछठ, उसके बाद पचासी, उसके बाद छियानवे, उसके बाद 2007 हो गया है ना, उसके बाद आपका 2010 हो गया, 2014 हो गया, 2018 हो गया और लास्ट और लेटेस्ट की बात की जाए तो 2022 वाला एडिशन यहाँ पे हो गया है ना। तो टोटल आपके नौ एडिशन है और इन नौ एडिशन से क्वेश्चन बन जाता है। सातवां एडिशन बताइए, चौथा बताइए, आपको सिंपली क्या याद करना है, पचपन, छाछठ, पचासी, छियानवे, सात, दस, चौदह, अट्ठारह, बीस, बाईस, है ना। क्या क्या याद करना है, पचपन, छाछठ, पचासी, छियानवे, सात, दस, चौदह, अट्ठारह, बाईस। टोटल आपके नौ एडिशन है, नौ उंगली है भैया, पचपन है, छाछठ है, पचासी है, छियानवे है, दो हज़ार सात है, दो हज़ार दस है, चौदह, अट्ठारह, बाईस, है ना। तो ये आपके एडिशन है। और कभी-कभी एडिशन, हर एक एडिशन में किसके चेयरमैनशिप के अंतर्गत हुआ था उससे भी क्वेश्चन बनता है, तो उसके लिए भी एक वीडियो बना देंगे। लेटेस्ट अगर बात की जाए 2018 और 22 का अभी ज्यादा पूछता है तो डॉक्टर मनसुख मांडविया सर, जी हाँ, डॉक्टर जो मनसुख मांडविया थे वो आपके अभी सिंपली अब बात किया जाए तो आपके हेल्थ मिनिस्टर भी पहले थे, अभी रिसेंट में तो जेपी नड्डा जी हो चुके हैं। तो अभी तक बात किया जाए जो 2018 और 2022 का क्या था, आईपी था, वो किसके चेयरमैनशिप के अंतर्गत हुआ था, डॉक्टर मनसुख मांडविया। उसके बाद आपका कुछ आपके डॉक्टर नित्यानंद के अंतर्गत हुआ था, कुछ आपके डॉक्टर पीसी रे। तो ये सारा जो भी आपका चेयरमैनशिप था, चेयरमैनशिप की भी एक हम स्लाइड बना देंगे, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहां पे जाके देखना। और सबसे पहले जो इंडियन फार्माकोपियल की लिस्ट प्रिपेयर हुई थी ना, वहां से भी क्वेश्चन बनता है। तो 1946 से आपका 1946 में इंडियन फार्माकोपियल की लिस्ट पब्लिश हुई थी, वहां से क्वेश्चन आप देख सकते हो। वहीं पे बात करते हैं उन्नीस सौ उनचास में आपका क्या हुआ था, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का सिंपली क्या हुआ था, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। और अमेंडमेंट की बात कर ले तो भैया फार्माकोपिया का 2024 में अमेंडमेंट भी हुआ, तो यहाँ से बनता है। और फार्माकोपिया हर साल किस किस कलर में आते हैं वहां से भी क्वेश्चन बनता है, तो उसकी भी स्लाइड अगर हम दिखा देंगे तो वहां से भी क्लियर कर लोगे। अगर हम क्वेश्चन की बात कर ले तो सिंपली क्वेश्चन कैसे आता है, ऐसे पूछ देता है कि first edition of IP publish in किस ईयर, है ना, किस ईयर में पब्लिश हुआ था भैया, 1955 में, छाछठ में, सैंतालीस में, पैंतालीस में। भैया सैंतालीस पैंतालीस तो है ही नहीं है, सबसे पहला 55 में हुआ था, दूसरा आपका छाछठ में, तीसरा की बात कर ले पचासी, चौथा बात कर ले छियानवे, पांचवा आपका 2007 हो जाएगा, छठा की बात कर ले तो 2010 हो जाएगा, सातवां आपका 2014 हो जाएगा, और उसके बाद बात करते हैं आठवां आपका 18 और नौवां यानी कि लेटेस्ट आपका 2022 हो गया। ऐसे ही याद करना है। सिंपली जो भी आपके नौ एडिशन पूछेगा, नौ एडिशन से क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं। सारे एडिशन देखिएगा, सारे एडिशन से क्वेश्चन देखिएगा। ये जो सीरीज हमारी चल रही है बहुत ही बेहतरीन सीरीज है, इसकी प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, वहां से देख सकते हो आप सारे क्वेश्चन। अगर हम बात करते हैं सर ExitExam में जो आपका सिलेबस आ रहा है, सिलेबस क्या है, टोटल आठ सब्जेक्ट है, फर्स्ट ईयर के तीन है और सेकेंड ईयर के पांच है। टोटल आठ सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे और 50% पासिंग मार्क्स होगा सर। अगर मान लीजिए सौ, सौ नंबर के क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे तो पचास इक्यावन नंबर आपको लाना पड़ेगा। एक पेपर होगा, ये बात ध्यान रखना है, तीन नहीं होगा। साढ़े तीन घंटे का यहाँ पे आपका टाइमिंग होगा। टोटल कंप्लीटली एमसीक्यू बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चन होंगे और इंग्लिश लैंग्वेज में क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सारा सब्जेक्ट है, इन सभी सब्जेक्ट का complete chapter wise topic wise आपको एमसीक्यू देखना है तो कहीं नहीं जाना है, इसी चैनल पे जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो उसके लाइव सेशन में चले जाना। लाइव सेशन में जाओगे तो ExitExam में आने वाले आठों सब्जेक्ट का complete chapter wise topic wise आपका डेली मंडे टू सैटरडे 11 बजे, फिर 1 बजे, फिर 3 बजे, 5 बजे और रात के 10 बजे यहाँ पे सेशन चल रहा है। कंप्लीटली टोटली फ्री सेशन चल रहा है। अगर इस सीरीज को देख लिया तो सिलेक्शन पक्का है। क्यों? क्योंकि लगभग 15,000 से ज़्यादा सारे सब्जेक्ट का एमसीक्यू यहाँ पे कराया जा रहा है और ये एमसीक्यू जो है ना वो आपके एग्जिट एग्जाम में आने वाले किस किस ढंग के क्वेश्चन होंगे उन सभी क्वेश्चन का एक तरीके से क्विक रिवीजन होगा और बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ बताया जाता है, तो इसको देख सकते हो। साथ ही साथ एग्जिट एग्जाम में आने वाले सभी सब्जेक्ट का बुक चाहिए, चाहे वो एमसीक्यू बुक हो चाहे वो थ्योरी बुक हो, उस बुक को भी आप एग्जिट एग्जाम का क्रैक करने के लिए बेहतरीन होगा। 500-400 की बुक है। GDC CLASSES APP पे जाओगे, इस बुक का नाम डिनोट कर देना, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके परचेज कर सकते हो ताकि आपकी तैयारी भी बूस्टअप हो और अच्छे तरीके से बेहतरीन तरीके से एग्जिट एग्जाम की तैयारी हो सके। साथ ही साथ अगर बात करते हैं सर एग्जिट एग्जाम निकालना है, क्रैश कोर्स, बहुत से बच्चों का क्वेरी है कि सर हमें प्रॉपर गाइडेंस मिले, प्रॉपर क्रैश कोर्स मिल जाए, तो क्रैश कोर्स का भी यहाँ पे जिक्र है। एग्जिट एग्जाम में आने वाले आठों सब्जेक्ट का complete chapter wise, complete topic wise, सारे टॉपिक का लाइव क्लासेस चल रहा है, रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा और e books, e notes, PDF notes, online test series, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाने वाली है। बेस्ट और बेस्ट आपकी एक्सपर्ट फैकल्टीज इसको पढ़ाएंगी। वन ट्रिपल नाइन का यहाँ पे ये प्राइस होने वाला है, कोड लगा दीजिएगा। इसके साथ आपको थ्योरी और ऑब्जेक्टिव बुक भी मिल जाएगी फ्री में, है ना। तो इस कोर्स में भी इनरोल होइए, जुड़ जाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कोर्स में जुड़े और अपनी तैयारी को एक बार में ही निकाल करके बूस्टअप कर सके। एग्जिट एग्जाम की क्रॉस क्रॉस की लिंक और आपका कह सकते हो जो भी आपका ये बुक की लिंक हुई या फिर आपके श्योर शॉट की लिंक तो लाइव में हो जाएगी। और इस जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट टॉपिक, उन सभी टॉपिक्स के आपके प्लेलिस्ट की लिंक, सारी लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा और लास्ट में यहाँ पे भी लगा दूंगा, उसको विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने डी फार्मेसी के सभी दोस्तों तक ये वीडियो जरूर शेयर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और ढेर सारे आपको वीडियोस यहाँ पे देखने को मिलेंगे, उसको भी जरूर देखिएगा। Thank you so much, all the very best, have a good day.